नमस्ते दोस्तों, Astro Bhushan चैनल में आपका स्वागत है। आज हम एक नई सीरीज चालू कर रहे हैं। आने वाले 9 अक्टूबर को गुरु जो है, गुरु महाराज जो है वो वक्री हो रहे हैं। फिर वो फरवरी, 4 फरवरी तक वो वक्री रहने वाले हैं। तो लगभग 119 दिन, 120 दिन आप मान के चलिए, मोटा मोटी साढ़े तीन से चार महीने का पूरा लगभग पीरियड है। पूरा पूरा अगर कहें तो चार महीने का वो पीरियड है। तो गुरु के रिजल्ट क्या मिलेंगे? देखिए, कोई भी ग्रह जब वक्री होता है तो वो अपने रिजल्ट पूर्ण क्षमता में देता है, तेजी से देता है, खुल के देता है। इसका एक मैंने वीडियो भी बनाया हुआ है कि वक्री ग्रह को समझे। वक्री ग्रह यानी क्या होता है, जब शनि वक्री हुए थे तब मैंने वो वीडियो बनाया था, और अब गुरु महाराज वक्री हो रहे हैं। शनि भी अभी वक्री चलने वाले हैं और लगभग एक डेढ़ महीना शनि वक्री है, तो वहाँ तक शनि और गुरु दोनों भी वक्री रहने वाले हैं। तो अब हम आज बात करेंगे मेष लग्न और राशि के लिए इस वक्री गुरु के क्या परिणाम होंगे। यहाँ पे मैंने ये मेष लग्न की ये कुंडली है, 9 अक्टूबर से 4 फरवरी 119 दिन तक गुरु महाराज जो है वो वक्री हो रहे हैं। गुरु अभी आपकी कुंडली में दूसरे भाव में वृषभ राशि में चल रहे हैं, वृषभ में ही वो वक्री हो रहे हैं। अब देखिए, शनि यहाँ पे वक्री है, ये आपका अर्निंग का स्थान है, और गुरु जहाँ पे, ये आपका धन संचय का, सेविंग्स का स्थान है। तो बेसिकली आपके लिए मेष लग्न और राशि वालों के लिए यहाँ पे कुंडली के अदर ग्रहों की पोजीशन से इफेक्ट बदल जाएंगे। आपकी दशाएं जो भी चल रही है, अच्छी या बुरी, उसके हिसाब से भी रिजल्ट बदल जाएंगे। लेकिन मोटा मोटी दौर पे अगर कहे तो फाइनेंस में आपकी बढ़ोतरी यहाँ पे होने वाली है। देखिए, गुरु यहाँ बैठे, ये आपका कुटुंब का भी स्थान है, और गुरु का ये कारक भाव में, कारक को भाव नाश है। कारक भाव में कोई भी ग्रह जो है वो उस भाव का नाश करता है। लेकिन वो नाश यानी क्या रहता है कि आप कुछ एक्स्ट्रा करने की कोशिश में कुछ नुकसान हो सकते हैं। बाकी ग्रह कोई खराब नहीं करता है, कारक भाव में कोई भी ग्रह अच्छे ही रिजल्ट देगा, लेकिन अति जो कहते हैं वहां पे प्रॉब्लम होती है। ये कुटुंब का भी स्थान है, ये स्पीच का भी स्थान है। कुटुंब के साथ आपको जो है आपकी वाणी में थोड़ा संभलना पड़ेगा, अदरवाइज आप कुटुंब से दूर जा सकते हैं। वैचारिक मतभेद हो सकते हैं और एक दूरी बन सकती है। वहाँ पे आपको आपकी ज़बान पे थोड़ा कंट्रोल रखना चाहिए। हालांकि गुरु है तो वो ज़बान में आपको वैसे भी शुद्धि करने वाले नेचुरली शुभ प्लानेट है, तो ज़्यादा डैमेज नहीं करेंगे। फिर भी आपको बेसिकली इसमें उपाय क्या है, आपको किसी को भी बेवजह की सलाह नहीं देनी है, खास करके उन्होंने नहीं मांगी है तो बिल्कुल भी मत देना, तो अपनी सलाह मत दीजिए।
अब यहाँ पे क्या, ये सेविंग्स का भी स्थान है। अगर और एक चीज आपको आपकी कुंडली पता होना जरूरी है, अगर आपकी कुंडली में यहाँ पे ही गुरु है और गुरु के ऊपर से गुरु का भ्रमण चल रहा है, ऑलरेडी बहुत सारे लोग आपको कोई ना कोई कामों में आपका रिकग्निशन हो रहा होगा, लोग बधाई देने जरूर आ रहे होंगे आपके पास। और अब जब गुरु वक्री होंगे तो इसमें और ज़्यादा बढ़ोतरी होगी, लोग आपकी सराहना करेंगे, 101% ये होगा। अगर आपका कुंडली का, परमानेंट कुंडली का भी गुरु यहाँ पे है, गुरु के ऊपर से गुरु का भ्रमण, दशाएं कोई भी होने दीजिए, और उसमें भी वक्री गुरु आपको डेफिनेटली एक फेम देगा, लोग आपको जो है बधाई जरूर देंगे आपके कोई अच्छे कामों के लिए। यहां से देखिए गुरु की एक दृष्टि, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, यहां पे ये गुरु की दृष्टियां हैं। यहां पे छठे भाव में गुरु की पंचम दृष्टि, केतु वहां पे जो भी निगेटिविटी ला रहे हैं, आपका जो जॉब है जो केतु खाना चाह रहा था वो गुरु ने बचा के रखा है। और अब जब गुरु वक्र दृष्टि वहां पे डालेंगे तो आपके जॉब में और ज़्यादा पॉजिटिव वे में आप आगे बढ़ोगे। जॉब के स्थान को गुरु यहाँ पे आपके और मजबूत कर रहे हैं, खास करके जो नौकरी लोग कर रहे हैं वहाँ पे आपका जो जॉब है वो और ज़्यादा सिक्योर हो रहा है। शत्रुओं पे आप मात कर पाओगे। कर्जा मत लीजिए, क्योंकि ये रोग ऋण शत्रु, कर्जा लेके कोई भी काम आप मत कीजिए। कर्जा लेके आप ऐसा मत सोचिए कि मैं कहीं तो इन्वेस्ट करूंगा, बैंक से 5 लाख रुपए लेके मैं कहीं इन्वेस्ट करूंगा और वो 7 लाख होंगे, ये मत सोचिए। कर्जा मत लीजिए, तो आप वहां पे फिर वो केतु की निगेटिविटी काम करेगी। उसके बाद यहाँ पे आपके पैतृक संपत्ति का ये स्थान है, लॉटरी लगना, पुरखों की कोई संपत्ति, जमीन जायदाद आपके नाम पे हो सकती है, तो उस तरह से भी ये अच्छा है। कोई गुप्त रोग जो आपको चल रहा है बहुत दिनों से, कुछ उसका इलाज नहीं हो रहा था, अब गुरु की वक्र दृष्टि होने से वहाँ पे आपको इलाज हो जाएगा, आपका प्रॉपर क्योर यहाँ पे मिल जाएगा। और गुरु की नवम दृष्टि आपके कर्मस्थान में है। बेसिकली जो लोग खास करके बिजनेस करते हैं, यहाँ पे ये वक्र और नीच दृष्टि है, थोड़ा संभलिए, थोड़े दिन के लिए, 4 महीने के लिए न्यू इन्वेस्टमेंट मत कीजिए। नए कोई जगह पे आप इन्वेस्टमेंट या आपका बिजनेस को, कारोबार को बढ़ाना चाहते हैं तो थोड़ा रुक जाइए, ये समय आपके लिए सही नहीं है। बाकी शनि भी इधर आपकी इच्छा पूर्ति के स्थान, अर्निंग के स्थान पे, वहाँ पे भी शनि आपको देने के लिए बैठे हैं। शनि की एक नीच दृष्टि, तीसरी दृष्टि आपके लग्न पे है, यहाँ पे आपको थोड़ा मेंटल स्ट्रेस रह सकता है, तो उसका थोड़ा ख्याल रखिए। बट गुरु अभी यहाँ पे आ जाने की वजह से आपको वो स्ट्रेस भी थोड़ा सा कम महसूस होगा। आपको एक चीज़ यहाँ पे सिर्फ थोड़ा संभलना है, अगर यहाँ पे परमानेंट कुंडली में राहु है।
तो गुरु राहु चांडाल योग का निर्माण करेगा और अब गुरु तेजी से रिजल्ट करेगा। थोड़ा आप लोगों को संभलने की जरूरत है। शिवजी की उपासना आपको करना जरूरी है, जिनका भी यहाँ पे परमानेंट कुंडली में राहु है, और बेस्ट रिजल्ट <coughs> उनके लिए है जिनका यहाँ पे गुरु है। गुरु के ऊपर से गुरु का भ्रमण हो रहा है, आपके लिए बहुत शुभ समय रहने वाला है ये चार महीने। तो ओवरऑल मेष लग्न राशि के लिए समय अच्छा आ रहा है। 9 अक्टूबर से गुरु वक्री हो रहे हैं, आपके लिए अच्छा समय है। वक्री ग्रह का वीडियो आप देख लेना कि वक्री ग्रह क्यों पावरफुल रिजल्ट देता है, उसका क्या कारण है, वो आपको समझ में आएगा। कुंडली आपको थोड़ी पता होना जरूरी है, दशाएं गोचर आपको थोड़ा मोटा मोटी पता होना जरूरी है, ताकि आप ये सब वीडियोस को अच्छी तरह से समझ पाओगे। तो फिलहाल मेष लग्न और राशि के लिए इतना ही, बाकी राशियों की भी बात करेंगे। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you very much.